और वो जब साधी होगा लड़का लड़की में, तो जो पुरूस है, वो तो रोज रात में चे सद्या होता उसके साथ करता है न, तो उसी में और पैदा हो जाता है, और लड़की पढ़ लेती है, तो यह हमको मालुमता कि वो करेगा ठीक है, लेकिन अंतिम में भीतर मत साओ, उसको बाहर कर दो, हाँ करता तो है, तो उसी में, अब समझ लेजिए, संच्याग भट रही है, और वो जब साधी होगा लड़का लड़की में, तो जो पुरूस है, वो तो रोज रात में चे सद्या होता उसके साथ करता है न, तो उसी में और पैदा हो जाता है, कि वो करेगा ठीक है, लेकिन अंतिम में भीतर मत भूसाओ, उसको बाहर कर दो, आपने माननिय मुख मंतरी नितीश कुमार का ब्यान सुन लिया होगा, अब इनको तो माननिय कहने में भी सर्माती है, और पूरा का पूरा बिहार सर्मिंदा है, और सर्मिंदगी इस बात की है कि हमारे बिहार के मुख मंतरी नितीश कुमार जैसा असलील बेकती है, जो कि भरे बिधान सभा में ही नहीं, बलकि बिहार बिधान परिशद में भी अपने इसी ब्यान को दोराता है, और आपने असलील ब्यान सुन लिया होगा, जब मुख मंतरी नितीश कुमार बिधान आदम खीखी करके हस रहे थे और तेज़स्वी आदम ने इस असलील ब्यान का कैसे समर्थन किया है वो बात भी जड़ा आप सुन लीजिए अगर कोई गलत मतलब निकालता है तो इसकी लोग जो है सर्माते हैं चकते हैं तो उसे लोगों को बचना चाहिए तो स्कूलों में पढ़ाई होती है बचे पड़ते हैं तो हमको लगता अगर सेक्स एडिकेशन की अगर बात आई उनका कहने का मतलब अबादी कंट्रोल जो है क्या करना है प्राक्टिकली बात जो भी आती है उन्होंने अपना बात किया बिहार के मन्य मुख्मंत्री नितीश कुमार और बेसर्मी की हद पार कर चुके हैं दरसल आपको बताते चले कि आर्थिक जंगन्ना रिपोर्ट सरकार विधान सभा में पटल पर रख रही थी और इसी दोरान जनसंख्या नियंतरन को लेकर और जनसंख्या बिर्धी को लेक और आपको बताते चले कि भरी बिधान सभा और भरी बिधान परिशद में दरजुनों महिला बिधायकों के सामने में उन्होंने असलीलता की सारी सीमा तोर दी और उन्होंने एहा तक कर दिया जो बात बताने में हमें कैमरे के सामने में सर मा रही है उन्होंने कहा कि अगर पढ़ेगी तो पहले उनको निकाल देना होगा यानि कि उन्होंने असलिलता की कैसी सारी हदे पार कर दी इस बात से समझने की जगुरत है हमारे समाज में सभी लोग जानते हैं कि आखिर पती पतनी बंद कम्रे में क्या करते होंगे लेकिन ये परदे की चीज है इसे ब नितीश कुमार ये ब्यान दे रहे थे तो महिला विधायक सरमा रही थी और उसके बाद वो रोने लगी और रोते हुए उन्होंने क्या क्या कहा है वो भी हम आगे आपको सुनाएंगे लेकिन आप लोग अपनी कमेंट करके अपनी प्रतिकडिया जरूर दीजेगा कि आखि लम खुला योन सिक्षा दे रहे हैं और इस पर तेजस्वी आदब ने खीकी हस्ते हुए आखिर क्या क्या ब्यान दिया वो भी आपने जरूर सुन लिया होगा कि उन्होंने ऐसा कह दिया कि ये तो केमेश्ट्री बाइलोजी में पढ़ाया ही जाता है तो अब लोग सवाल क पर रहे हैं कि जब केमेश्ट्री बाइलोजी में ये पढ़ाया जाता है और तेजस्वी आदब इतना जानने को और पढ़ने को इच्छुक थे तो आखिर वो नौमी फेल क्यों रह गए आखिर वो आठमी से आगे क्यों नहीं पर पाएं अपनी पूर्ण सिक्षा क्यों न बिहार की 13 करोर जनता सरमसार हो चुकी है कि बिहार के मुख्या बिहार के राजा कहे जाने वाले बिहार के मुख्मंत्री और उप मुख्मंत्री ने सारी सिमाय तोर दी है अब आगे आप महिला बिधायकों को जड़ा सुन लिजे कि रोते रोते महिला बिधायके क्या कह रह नहीं था कहीं से भी ड्याव चित नहीं था कि एक महिला के उपर इस तरह की अबाद्र टिपड़ी करें करें कि अंदर से भामना बहुत दुखी हुई कि महिला इतनी छोटी चीज़े कि उसके विख्यानों वेसे जिसके विशे में सभी लोग जानते हैं कौन नहीं जानता है लेकिन इस विशे को आपको सार्दनिक दौर पर और वहां जो गिने चुरे लोग बैटे हुए जो समभीधान बनाते हैं उनके बीच में आप क्या बताने की कोशिस कर रहे हैं कौन बेक्ती नहीं है मा, कौन बिक्ती नहीं पिता, कौन बेक्ती नहीं है साधिरुदा किसको यह बात बता रहे हैं आप इस सदन के माध्यम से किसको बयान है तो बाहर में खड़ाओ के गाली वैदान में गोशना कर देना वहां जाके सेक्षवाल क्लास सुरू कर वा देते हैं मुख्मंत्री जी मना किया है कोई सब्सक्राइब यह सोचे सब्षें बयान है मुख्मंत्री जी की मुख्मंत्री जी संगत में दा रहे हैं उसी संगत का गुण उन पर पड़िलक्षित हो रहा है तो हम तो उनकी लेंग बहुत कड़ा भी उनके बारे में बहुत कड़ा बोल दे लेकिन हमको मीडिया की समझ नहीं देंगे क्या them बोलना है इतना ही ज्यान होता तो घृमेत्री का साटिफिकेट विए रहता है हैं देखी अपधूर नहीं से नहीं अधर से लगा की लह हो ॐ महिला के विशे में इस तरह के भया देना मुख्य मंतरी को चलिए इस सब बात की विशे होगी आज हो था वह बहुत पेंफुल है और सायद जीवन भर ये हाउस नहीं भूलेगा हम लोगों को इस तरह की वरताला कभी मुख्य मंतरी के शब्रों से किसी राजय में नहीं सुना पूरे देश्वर की महिला का प्मानौ क्योंकि आप विहार के मुख्यां है 130 क्रोड़ा अबादी के लोग चौदर करोड़ा वादी के विहार के आप मारिक है और आप एक आइडियल परसंट के रुपए विकास पूरुस के रुपए जाने जाते थे लेकिन आज जो आपने क्या वो पूरे महिला कौम को आधी अबादी को अपने शर्मसार कर दिया है